सेर जो खुले मैदानों का राचा है सेर का डर जंगल के तमाम जानोरों के अंदर हमेशा बना रहता है सेर हमेशा बड़े सिकार करता है जिसमें सामीले वाइल्ड बीश्ट और वाइल्ड बीश्ट के बाद आता है कैप बेफैलो लेकिन इन में सच ज़्यादा तरसिकार बनता है वाइल्ड बीष्ट क्योंकि ये सेर का सबसे सरल सिकार है वाइल्ड बीष्ट का सिर्फ एक काम है सेर को देखते ही वहाँ से फारण भाग लेना ना कि अपने साथी को सेर से बचाना लेकिन यही चीज कैब बफैलो के साथ उल्टी है अगर बफैलो का पूरा जुन्ड साथ में है और सेर किसी एक बफैलो पर अटाइक करता है तो बफैलो का पूरा जुन्ड मिलकर सेर को दोडा लेता है कभी-कभी तो ये बफैलो इतने जदा अग्रेसिव हो जाते हैं कि ये सेर की जान तक भी ले लेते हैं इसमें आप साफ साफ देख सकते हैं बफैलो के खौफ से सेर पेड़ पे जाके बैठा है वो बात भले अलग है अगर सेर अडियाल है फिर चहर बफैलो या वाइल्ड बीष्ट हो या हाइना फिर ये लपेट सब को देगा